जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में, देश की नंबर वन हिंदी की क्लास में आप सभी बहन भाइयों का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत है। आज की इस वीडियो में दोस्तों सबसे अहम मोस्ट चैप्टर जिसमें लोग अल्पप्राण महाप्राण में कंफ्यूज होते हैं, अघोष सघोष क्या है, स्वर व्यंजन क्या है, तो आप ये चार चीजें जो देख रहे हो ये सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। मुझे लगता है कि दो मिनट में इस चैप्टर को ऐसे खत्म करते हैं कि अल्पप्राण, महाप्राण और अघोष सघोष एक ही बार में एक ही सेम ट्रिक से आपको पूरी तरीके से बता देते हैं, कभी जिंदगी में भूल नहीं पाओगे, उसके पांच पांच क्वेश्चन भी करा देते हैं। आइए स्वागत है। इससे पहले वीडियो देख लीजिएगा, वर्णमाला पूरा करा के रखा है डिस्क्रिप्शन में और नीचे कमेंट बॉक्स में भी दे दिया है। हिंदी का पूरा ऐसा सिलेबस जिसमें पलक झपकते आप किसी भी चैप्टर का आंसर दे सकते हो। देश की नंबर वन हिंदी देख रहे हो आप धीरज द्विवेदी के साथ। आइए स्वागत है। महाप्राण और अल्पप्राण को कैसे कंप्लीट करेंगे, अघोष और सघोष को कैसे खत्म करेंगे, देखिएगा। उससे पहले अगर आपको हम बताते हैं कि अल्प प्राण और महाप्राण को खत्म करने के लिए स्वर व्यंजन क्या होता है, जो हमने वीडियो में बताया था, और हर बच्चे को पता भी होगा कि स्वर क्या है, स्वतंत्र है, व्यंजन क्या है, जो स्वर की सहायता से बोले जाते हैं, राइट। लेकिन अल्प प्राण, महाप्राण और अघोष सघोष किस पर डिपेंड होते हैं? ये वर्ग पर डिपेंड होते हैं, यानी का वर्ग क्या है, चा वर्ग क्या है, टा वर्ग क्या है, इस पर डिपेंड होते हैं। आइए एक मिनट में वो चीज जान लेते हैं, और ये चारों चीजें चार सेकंड की भी नहीं है। देखिए सबसे पहले आपको जानना है स्वर, एक लाइन का है। स्वर उन ध्वनियों को कहा जाता है जो बिना किसी अन्य वर्णों की सहायता से बोले जाते हैं, यानी स्वर पूरी तरीके से प्यारे क्या है, स्वतंत्र हैं। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या क्या है, ग्यारह होती है। आ से री तक आप देखते हो तो ग्यारह होती है, जो आप सभी को बहुत अच्छे से पता है। दूसरी चीज, अगर आप व्यंजन की बात करते हो, जिन वर्णों को बोल, बोलने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़े, स्वर क्या है, अपने आप में प्यारे स्वतंत्र है। व्यंजन क्या है, जो स्वरों की सहायता से बोले, यानी स्वरों के बिना इनका अस्तित्व ही नहीं है। यानी ये क्या है, व्यंजन वो है जो स्वर की सहायता से बोले जाएँगे। ऑलरेडी आपको इतना याद रखना है। जिस तरीके से अगर हम कहते हैं कि किस तरीके से मैंने कहा कि कोई का है तो का कैसे छुपा हुआ है, का हमेशा स्वर से मिलकर बना है, ये स्वर है और ये क्या है, ये आपका व्यंजन है। यानी व्यंजन हमेशा बनेगा स्वर की सहायता से, इतना आपको पता होना चाहिए। और हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या तैंतीस होती है। अब अगर हम बात करते हैं अल्प प्राण और महाप्राण की, अब आते हैं चैप्टर पर, और चैप्टर को चार सेकंड में कैसे खत्म करते हैं, उसके कैसे क्वेश्चन होते हैं वो भी जान लेते हैं। उससे पहले अल्पप्राण और महाप्राण से पहले स्पर्श व्यंजन पता होना चाहिए, क्योंकि अल्पप्राण और महाप्राण जो है इस चार्ट पर ही आधारित होता है, अघोष और सघोष इसी चार्ट पर आधारित होता है। बोले सर कैसे?
ये आप जो देख रहे हो, एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच वर्ग होते हैं जिसको स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। समझने की कोशिश करिए, पाँच वर्ग होते हैं हिंदी में जिसको स्पर्श व्यंजन कहा जाता है। एग्ज़ाम में अगर पूछा जाए कि हिंदी में स्पर्श व्यंजन कितने होते हैं तो 25 होते हैं प्यारे। का से मातक का मतलब है कि का से शुरू होते हैं और मातक जाते हैं। का वर्ग को का आप पाँच भागों में बांटते हैं, चा वर्ग में पाँच भाग आते हैं, टा वर्ग में पाँच भाग आते हैं, इसी तरीके से पाँच पाँच से कुल आपके कितने हो गए? पच्चीस हो गए, क्योंकि पाँच लाइन है, पाँच पाँच सदस्य हैं, जिनको हम कहते हैं स्पर्श व्यंजन कहते हैं। अब आते हैं मुद्दे की कड़ी पर, क्योंकि हर चीज़ को पढ़ने के लिए उसके अंदर तक जाना पड़ता है। मुझे लगता है कि आपको अधूरा ज्ञान देना खतरनाक, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा खतरनाक साबित होता है। चलिए, स्पर्श व्यंजन की बात करें तो श्वास वायु की मात्रा के आधार पर व्यंजन के कितने भेद होते हैं? ध्यान दो, अगर पूछा जाए श्वास वायु की मात्रा के आधार पर व्यंजन के कितने भाग होते हैं तो व्यंजन के दो भाग होते हैं। श्वास वायु का मतलब होता है वायु यानी प्राण। प्राण की, प्राण के आधार पर जो है व्यंजनों के प्रकार कितने होते हैं? दो। प्राण किसे कहा गया? श्वास को कहा गया, वायु को कहा गया। यानी श्वास ही क्या है? प्राण है। तो प्राण तंत्र या श्वास तंत्र के आधार पर व्यंजन कितने भागों में बंटते हैं? दो भागों में, अल्प प्राण और महाप्राण। बहुत शानदार ट्रिक से आपको बता देते हैं। जैसे पहला अल्प प्राण है। क्वेश्चन में यह भी आ चुका है कई बार कि जिन वर्गों के उच्चारण में श्वास या प्राण या वायु की मात्रा कम होती है, अल्प होती है, जिनको बोलने में कम समय, कम आवाज़, कम और कम दम की लग, जो है कम ताकत, कुल मिलाकर देसी भाषा में समझो, जिनको बोलने के लिए कम ताकत या कम दम की ज़रूरत पड़ती है, वो क्या है? वो अल्प। अल्प माने क्या होता है? अल्प माने होता है दोस्तों, हम कह सकते हैं कि जहाँ पर आप बहुत कम मात्रा में चीज़ों को यूज़ कर रहे हो। सिंपल सी बात समझो। प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा, ये ट्रिक है आपकी, पहला, तीसरा और पांचवा जो वर्ण है, ये अल्प प्राण है। और साथ ही साथ समस्त अंतस्थ वर्ण भी क्या होते हैं? अल्प प्राण। ये कड़ी बहुत बार पूछी गई है एग्ज़ाम में। क्वेश्चंस दे देता है दोस्तों, जैसे खा दे देता है, जैसे आपका छा दे देता है, जैसे आपका ठा दे देता है है ना, जैसे आपका जो है या दे देता है। और इन चारों ऑप्शन में बताना है कि अल्प प्राण कौन सा है, तो आपको बहुत ध्यान देना है। मेरी बात को समझ गए? अब ये पहला, तीसरा, पांचवा, ये क्या है? पहला, तीसरा, पांचवा बराबर ही क्या है? अल्प प्राण है। कुल मिला के ये समझ लो। बोले सर अच्छा ऐसा क्या है? आइए, का वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा, चा वर्ग का पहला, अगर एग्ज़ाम में यह आ जाए कि अल्प प्राण की संख्या हिंदी में कितनी है, अधूरा ज्ञान नहीं होगा तो आंसर क्लिक हो जाएगा। महाप्राण की संख्या कितनी है हिंदी में, अधूरा ज्ञान नहीं होगा तो एग्ज़ाम में आंसर क्लिक हो जाएगा।
तो याद रखो कि हर वर्ग का पहला तीसरा पांचवा ही क्या है? हर वर्ग का पहला तीसरा पांचवा ही क्या है? यही आपका अल्प प्राण है। का वर्ग का पहला तीसरा पांचवा, चा वर्ग का पहला तीसरा पांचवा, टा वर्ग का पहला तीसरा पांचवा, है ना? टा वर्ग, पा वर्ग जो है इन सभी का पहला तीसरा पांचवा। इसके साथ ही साथ चारों अंतस्थ व्यंजन और एक उत्क्षिप्त व्यंजन जिसको ढा कहते हो, वो आ जाता है। अब आपको बिल्कुल सरल शब्दों में देख लो। पहला तीसरा पांचवें का मतलब है पहला तीसरा पांचवा दोस्तों, यानी ये पहला आपको यहाँ पर देखने की ज़रूरत है, यानी पहला एक छोड़ दो, दो हो गए, तीसरा और पांचवा, ये सब क्या है? हर वर्ग का पहला तीसरा पांचवा दोस्तों जिस पर हम गोला लगा रहे हैं ये अल्प प्राण है। हिंदी के अल्प प्राण कहाँ पर है? पहले तीसरे पांचवें पर। ये मैं क्यों लगा रहा हूँ? क्योंकि ये पहला है, ये दूसरा था, ये तीसरा है, ये पांचवा है। यही मैं कह रहा हूँ। हर वर्ग का आप देख रहे होगे हमने यहाँ पर लेखा जोखा रख दिया है। अब यह बताओ कि पाँचों पूरे पाँचों वर्ग में कितने गोले हैं? एक दो तीन, ऐसे ही आप पंद्रह गोले देख रहे होगे। तो मुझे यह बताओ कि अल्प प्राण की संख्या कितनी हो गई? हर जगह तीन तीन है तो ये आपके यही पंद्रह हो गए, साथ में ये चार हो गए, साथ में ये एक हो गया। बताओ कितने हो गए? कंफर्म करके बताओ। पंद्रह चार उन्नीस और एक बीस, मतलब अल्प प्राण की जो संख्या है प्यारे वो कितनी हो गई? बीस हो गई। नोट कर लो, नोट कर लो। पहला तीसरा पांचवा अल्प प्राण है, साथ में अंतस्थ चार है, एक उत्क्षिप्त है। कितने हो गए दोस्तों? मैंने कहा तीन तीन छह तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह चार उन्नीस और एक बीस। कुल मिला के बहुत सरल अगर करना है इसको सर गोले में ऐसे बता दिया कि का आया था, गा आया था, इंग्या आया था। सर का गा इंग्या, ये अल्प प्राण है। और साथ ही साथ ध्यान दो अगर इसको कि अल्प प्राण यानी ये पंद्रह, इनके अलावा ग्यारह अलावा यानी ये चार, और इनके साथ एक यानी ये एक, टोटल की संख्या सर बीस। संख्या कितनी हो गई सर? बीस हो गई। अधूरा ज्ञान तो नहीं है ना? चलो अब उल्टा आ जाओ। महाप्राण, महाप्राण क्या है? जिन वर्णों के उच्चारण में श्वास वायु की मात्रा अधिक होती है, महाप्राण, महान, ऐसे याद रख लो। अल्प माने कम। पूरी हिंदी पढ़नी है, दिल से हिंदी पढ़नी, मतलब यहाँ ये टच करनी चाहिए दोस्तों, ये टच होना चाहिए। हिंदी को निःशुल्क हम नोट्स बनवा रहे हैं, प्लेलिस्ट में बना दे रहा हूँ और लाखों बच्चे देख रहे हैं। पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, पंद्रह से बीस वीडियो में हम पूरी हिंदी खत्म कर देंगे। एग्जाम कोई भी हो उसमें बैठ जाना, जिंदगी में तुमको जीत ही मिलेगी, हार तो देखनी नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। सब्सक्राइब कर लें ईमानदारी से पढ़ने के लिए। आ जाओ।
क्या कहता है? महाप्राण यानी महान, जिनको बोलने के लिए आप ज़्यादा ताकत लगाओ, कम ज़्यादा की बात होती है, कम लगा दो अल्पप्राण, ज़्यादा लगा दो महाप्राण। जिसको बोलने के लिए मात्रा वायु की क्या हो, अधिक हो, प्रत्येक वर्ग का द्वितीय और चतुर्थ। क्यों? क्योंकि द्वितीय और चतुर्थ ही तो बचा था, दो नंबर पर यहाँ था, चतुर्थ यहाँ पर था, पाँच ही होते हैं। पहला, तीसरा, पांचवा अल्पप्राण ने शादी कर ली और दूसरे चौथे से किसने शादी कर ली? महाप्राण ने शादी कर ली। और साथ ही साथ में ऊष्म व्यंजन, वहाँ पर क्या था? अंतस्थ व्यंजन था, यहाँ ऊष्म व्यंजन है। आ जाओ देख लो। महाप्राण क्या होते हैं? सरल भाषा में समझ लो, का वर्ग का दू, दूसरा चौथा, चा वर्ग का दूसरा चौथा कहीं नहीं मिलेगा ऐसा। टा वर्ग का दूसरा चौथा, ता वर्ग का दूसरा चौथा, पा वर्ग का दूसरा चौथा, साथ में चारों आपके ऊष्म व्यंजन। हर वर्ग में अगर आप दूसरे चौथे की बात करते हो तो आसान भाषा में समझो कि ये दूसरा, ये चौथा, ये दूसरा, ये चौथा, क्योंकि ये दूसरा है, ये चौथा है, ये दूसरा, ये चौथा, ये दूसरा, ये चौथा, ये दूसरा, ये चौथा। दो दो चार दो छह दो आठ दो दस, महाप्राण की संख्या कितनी? क्या दस? नहीं सर। दो दो चार दो छह दो आठ दो दस, ये सर हो गई दस, ये हो गई सर चार, दस प्लस चार बराबर चौदह, मैथ कमज़ोर है हमारी। क्या सर चौदह होती है? सर हाँ सर चौदह होती है। इसलिए याद रखो कि अगर आपसे पूछा जाए सर अल्प प्राण कितने होते हैं, अल्प प्राण की संख्या कितनी है? सर बीस है। अभी ऑलरेडी बताई थी कि अल्प प्राण की संख्या बीस है, गिन के बता दी। महाप्राण की संख्या चौदह है। बोलो समस्या को सॉल्व किया गया? समस्या को सॉल्व किया गया? बताओ, सारी चीज़ों को क्लियर किया गया ना प्यारे? ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, कोई बच्चा क्या कह रहा है? अच्छा, कुल अल्पप्राण इकतीस होते हैं। ओ माय गॉड, तुमने तो एक नई बात बता दी। एक बच्चा कह रहा कुल अल्पप्राण इकतीस होते हैं। ओ माय गॉड, क्या बात है, क्या बात है, तुम क्या कह रहे हो? चलो वो भी करेंगे। थोड़े से दिमाग की, थोड़ी सी दिमाग की कमी है लाला। वर्णमाला में सघोष या घोष को कहते हैं इकतीस, जिनमें तुम कह रहे हो ना, जिनमें कहते हैं सभी स्वर होते हैं। स्वर के साथ जो जुड़ते हैं वो सघोष होते हैं मेरे लाल, है ना। दिन है, अंधेरा नहीं है, इसलिए जाग जाओ। तुम तो सरकार की जैसी बातें कर रहे हो, सरकार सो रही है, तुम भी सो रहे हो। जो अल्प प्राण है वही सघोष है क्या? मतलब बिल्कुल खत्म हो गए हो, दिमाग खत्म हो गया है। अब कहोगे कि सर ऐसा नहीं, अरे सर बिल्कुल बोलना पड़ता है, क्योंकि यही तो ना, यही कमेंट बॉक्स में अधूरा ज्ञान है। सर बोलना पड़ता है, क्योंकि अब आपकी एज वो बहुत अच्छी एज में है, आप आप उस एज में हैं जहाँ पर आप मतलब कह, कहा जा सकता है कि सोचना नहीं पड़ेगा। अब चार बच्चे कंफ्यूज हो जाएँगे कमेंट बॉक्स में जो तुमने कॉपी पेस्ट किया, सर ये तो गलत है, सर वो गलत है।
आ जाओ, महाप्राण की बात करें तो मैंने कहा हर वर्ग का दूसरा चौथा, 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 है ना? सा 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 और हा भी क्या है? महाप्राण होते हैं। बात खत्म हुई, आ जाओ। पाँच क्वेश्चन करेंगे, अल्पप्राण महाप्राण से, फिर सघोष अघोष कर लेते हैं। ठीक है ना मेरे लाल? स्पर्श व्यंजन के प्रत्येक, अब नहीं बोलेगा, अब नहीं बोलेगा। स्पर्श व्यंजन के प्रत्येक वर्ग का कौन सा वर्ण अल्पप्राण कहलाता है? अल्पप्राण जो होता है प्यारे समझिएगा, वो पहला तीसरा पांचवा होता है। क्यों? क्योंकि अभी यहाँ पर क्या है, मैंने कहा था कि जब अल्पप्राण होगा वो क्या होगा? पहला तीसरा पांचवा। क्या होता है? पहला तीसरा पांचवा बराबर अल्पप्राण। अल्पप्राण की संख्या 20 होती है। समझ में आया? तो ये चीजें आपको याद रखनी है कि अल्प प्राण पहला तीसरा पांचवा हो जाता है। बात कंफर्म हुई। दूसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, स्पर्श व्यंजन के प्रत्येक वर्ग का कौन सा अक्षर महाप्राण व्यंजन कहलाता है? स्पर्श व्यंजन के प्रत्येक अगर हम अक्षर की बात करें महाप्राण, महाप्राण का मतलब है ज्यादा ताकत। अब ज्यादा ताकत लगेगी तो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा दूसरा चौथा वाला। दूसरा चौथा का मतलब ऑप्शन नंबर डी है। ऑप्शन नंबर डी का मतलब मैंने यही तो बताया था कि महाप्राण अगर होगा तो हर वर्ग से दूसरा चौथा, दूसरा चौथा, दूसरा चौथा के साथ साथ ऊष्म व्यंजन भी होने वाला है। राइट ना? बोलो, क्लियर है ना? कमेंट बॉक्स में मजा आ रहा, अब मजा आ रहा। नेक्स्ट आ जाओ। निम्नलिखित में महाप्राण वर्ण कौन सा है प्यारे? महाप्राण वर्ण कौन सा है? महाप्राण वर्ण का मतलब है दूसरा चौथा। अब दूसरा चौथा का मतलब यही हो सकता है कि अगर आप इसको देखोगे, अगर आप देखो, अगर आपका शुरू, हर वर्ड शुरू का वर्ग अगर होगा तो वो अल्प प्राण हो जाएगा, है ना? देखिए का से स्टार्ट होता है, चा से भी स्टार्ट होता है अल्प प्राण। यारा की बात हमने आपको करी कि ये अल्प प्राण होता है, सभी अंतस्थ व्यंजन और आपका एक उत्क्षिप्त व्यंजन अल्प प्राण होता है। सर तावर्ग भी तो अल्प प्राण होगा क्योंकि तावर्ग तो स्टार्टिंग में ही है, इसलिए अगर आप का की बात करते हो तो का आता है, खा आता है, गा आता है, घा आता है, है ना, साथ ही इंगा आता है। अगर इनको अगर ध्यान से देखो तो पहला, तीसरा, पांचवा ये अल्प प्राण हो गए, जिसमें गोला लगा दिया ये अल्प प्राण, ये भी अल्प प्राण है, तो ये कट गया। अगर मैं महाप्राण की बात करूँगा तो महाप्राण कौन सा है? ये दूसरा है, ये चौथा है। ये महाप्राण पे गोला लगा दिया, ये दूसरे नंबर का है, ये चौथे नंबर का है। आंसर तो ऑप्शन नंबर ए हो गया। आ जाओ। निम्नलिखित में अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं? अल्प प्राण वर्ण कौन से हैं? बोले सर अल्प प्राण कौन से हैं? चलो भैया देख लेते हैं कि अल्प प्राण की भैया परिभाषा है पहले नंबर पर, तीसरे नंबर पर, पाँचवें नंबर पर। चलो ठीक है। और सभी साथ ही साथ क्या होते हैं आपके, क्या होते हैं? अल्प प्राण में साथ ही साथ आपके अंतस्थ व्यंजन होते हैं। चलो पहले तो हम अंतस्थ व्यंजन की बात कर लेते हैं, चलो ये हो सकता है, लेकिन क्या धा होता है? चलो भाई देख लेते हैं। ता था है ना? दा, धा और ना नहीं होगा क्योंकि चौथे में आता है महाप्राण। ये सर ऑप्शन ही कट गया। ऐसे ही पा और फा जो है दूसरे पे आता है, ये महाप्राण, ये भी कट गया। सर ये जितना आ है और आ आप जितना बोलोगे आप कहोगे ज़्यादा ताकत नहीं सर, ऑप्शन जाएगा डी के साथ। बोले सर क्यों? क्योंकि आपको पता है कि का और खा और गा की बात अगर कर रहे हैं, का खा का घा, है ना, और हमने कहा कि सर पहला तीसरा पांचवा, और ये देखिए दो ऑलरेडी बन रहे थे, यही मैं कह रहा हूँ, यही आपके अल्प प्राण हो जाएँगे। हमने कहा सर पांचवा क्या है? पांचवा क्वेश्चन देखिए, सघोष और अघोष को किस तरीके से हम खत्म करेंगे, ये क्वेश्चन है लास्ट। और फिर आते हैं सघोष और अघोष पर आते हैं कि आपके सघोष अघोष एक मिनट का चैप्टर है, उसके पाँच क्वेश्चन कर लेते हैं। चिंता नहीं करिए, चिंतित मत होइए। महाप्राण ध्वनि आपको बताना कौन सी नहीं है। अब देखो महाप्राण ध्वनि कौन सी नहीं है, तो मैंने आपसे यह कहा कि अगर आपको ध्यान देना है कि महाप्राण ध्वनि होती है दूसरे चौथे पर होती है तो वो क्या कहलाती है? महाप्राण कहलाती है। और साथ में ऊष्म व्यंजन भी होता है क्या? आ जाओ, का हमारा पहले पर है, नहीं होगा। इसी तरीके से आप ध्यान दो तो आप कहोगे कि सर देखिए यहाँ पर पहले पर है, तीसरे पर है, पांचवें पर है, तो आप ये कहते हो ना कि सर अल्प प्राण होता है। अच्छा महाप्राण ध्वनि नहीं है, तो मैं ये कहता हूँ कि महाप्राण ध्वनि कौन सी है, तो हम कहते हैं ये तो नहीं है। क्या आप अगर इसकी बात करोगे, काखा की बात करोगे, गा घा और इंग्या, है ना, यही बात करोगे। यहाँ पर कहते हो पहला तीसरा पांचवा, तो आपने कह दिया ये तो अल्प प्राण निकल गई, और आपने ये कह दिया यहाँ पर ये महाप्राण है, ये महाप्राण है, सर ये महाप्राण है। इसके साथ ही साथ चा वर्ग में छा आ जाता है, ये भी दूसरे नंबर पर महाप्राण है, ये भी है। इसके साथ ही साथ आप या की बात करते हो तो आप ये कहते हो कि या अगर आता है तो क्या या अंतस्थ व्यंजन के साथ आता है। जैसा मैंने आपको यह बताया था कि अंतस्थ व्यंजन में क्या होता है कि अंतस्थ व्यंजन में आप ये कहते हो कि अल्प प्राण में सभी अंतस्थ व्यंजन होते हैं। ऑलरेडी से चिल्लाते आ रहे हैं, उच्चक्षिप्त व्यंजन की बात करें वो भी है, क्योंकि दो ही होते हैं उत्क्षिप्त में आपके ये दो होते हैं। साथ ही साथ जब ये क्वेश्चन विवादों में आता है तो कैसे आता है, इसको क्यों लिया गया। अब देखो यहाँ पर यह भी अल्प प्राण है और यह भी अल्प प्राण है। अब कहता है कौन सा नहीं है, मेरी बात समझो, कौन सा नहीं है तो ऑप्शन में डी को मारा गया, लेकिन इस क्वेश्चन के मुताबिक जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ए और डी हो जाएगा। यह प्रश्न कहाँ पर आया था? टेट क्वालिटी में जो आपका बिहार का टेट प्रश्न आया था वहाँ पूछा गया और पुलिस में पूछा गया। तो आंसर क्या हो जाएगा, फ़िलहाल ए और डी दोनों हो जाएगा, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया, क्लियर हो जाएगा। चलो दोनों तरीके से समझो। आ जाओ, घोष और अघोष की बात करें। घोष अघोष क्या है? बिल्कुल उल्टा कर देना है। अल्पप्राण महाप्राण है ना, बस वही आपको पांचों वर्ग की बात करेंगे। पांचों वर्ग में करना क्या है? पांचों वर्ग में फर्क इतना करना है, इन पांचों वर्ग में अभी तक हम क्या करते आए हैं कि भाई ऐसे ऐसे घुमाते हुए चले आए हैं। अब इसमें क्या करना है कि ऐसे घुमाने हैं, यानी शुरू के दो उठाने हैं और लास्ट के तीन उठाने। अभी तक बीच बीच से उठाते चले। बोले सर अच्छा ऐसा भी होता है। संपूर्ण स्वर और व्यंजन, देखो क्या घोष और सघोष एक है? सर घोष और सघोष एक ही होते हैं। अघोष और सघोष क्या व्यंजन होते हैं? नहीं। सघोष, अघोष या घोष, ये सब क्या है? ये स्वर भी है और ये व्यंजन भी है। दोनों को समझने की कोशिश करिए। बोले सर ऐसा कैसे हो सकता? आओ जानते हैं। ऐसा इसलिए हो सकता है कि आपको पता होना चाहिए कि संपूर्ण स्वर और व्यंजन वर्णों का कंपन के आधार पर जब पूछा जाए कितने प्रकार होते हैं, जब पूछा जाए श्वास के आधार पर दो होते हैं अल्प प्राण महाप्राण, प्राण के आधार पर दो होते हैं अल्प प्राण महाप्राण, और आप कंपन के आधार पर पूछे तो सघोष या घोष, या आप कहते हो दूसरा अघोष। तो ये एक ही चीज है, इनमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आओ एक एक पढ़ लेते हैं। सघोष या घोष, जो बच्चा कहता था कि सर अल्प प्राण मैंने 31 पढ़ के रखे हैं, उनका डाउट क्लियर कर देता हूं। समझो, सघोष या घोष ये एक ही चीज है। इनको पढ़ने के लिए थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। बोले सर कैसे? ऐसे व्यंजन जिनके उच्चारण करते समय स्वर यंत्री में कंपन होता है, स्वर यंत्री में कंपन होता है, यानी जब आप बोले तो उसमें कंपन हो। मेरी बात को समझने की कोशिश करिए, जब भी बोले तो कंपन हो, और उन्हें सघोष व्यंजन या घोष, इनको ही क्या कहते हैं? इन्हीं को कहते हैं घोष व्यंजन कहते हैं। अब मेरी बात को ध्यान से समझो, सभी स्वर सघोष होते हैं। क्वेश्चन में अगर आ जाए सभी स्वर सघोष हैं या अघोष हैं, सभी स्वर सघोष होते हैं आ से औ तक। मेरी बात को ध्यान से समझो, आ से औ तक 11 इनकी संख्या है। इसके बाद तृतीय, चतुर्थ, पंचम वर्ण जो है ये भी आपके क्या है? सघोष है। तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण सघोष, इसके साथ सभी स्वर क्या है? सभी स्वर, और साथ साथ अंतस्थ या, रा, ला और वा, और एक आपका इसमें ऊष्म भी आता है जिसका नाम है हा।
मेरी बात बता, समझ में आई? इससे इनकी संख्या कुल कितनी हो गई? तो अगर एग्ज़ाम में पूछी जाए संख्या कितनी होती है, इकतीस होती है। सघोष की संख्या पूछी जाए तो कितनी मारोगे? इकतीस। घोष की संख्या पूछी जाए तो भी इकतीस। बोले सर कैसे? यही ग्यारह हो गए, ग्यारह के साथ यही आपके क्या हो गए? पाँच हो गए, चार और एक पाँच पंद्रह हो गए। और साथ ही साथ आप समझते हो ना, जैसे ही आप यहाँ पर बात करते हो तो तीन चार पाँच, तीन चार पाँच वर्गों को जब आप देखते हो तो आप ये कहते हो कि भैया ग्यारह पाँच सोलह और आपके कितने हो गए? आप कहोगे कि पंद्रह और जोड़ दोगे तो इकतीस हो जाएँगे क्या? सर अगर ध्यान से समझने की कोशिश करोगे, बोले सर कैसे? मैंने कहा कि हर वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा, और तीसरा चौथा अगर पांचवा लोगे तो हर वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा, तीसरा चौथा पांचवा, तीसरा चौथा पांचवा, ये हो गया। और जैसे ही तीसरा चौथा पांचवा लोगे तो तीन तीन आ जाएँगे, और जैसे ही तीन तीन आ जाएँगे तो यहाँ से कितने निकल कर आएँगे? यहाँ से पंद्रह हो जाएँगे, और यहाँ से पंद्रह हो जाएँगे। यही तो मैं लिख रहा हूँ, देखिए तीसरा चौथा पांचवा, तीसरा चौथा पांचवा, ये क्या है? ये आपके सभी सघोष हो जाएँगे। और साथ ही साथ आप चारों अंतस्थ ले लो, एक आपका ऊष्म ले लो, और सभी ग्यारह स्वर हो गए, टोटल आपके इकतीस हो गए। मैंने संख्या को यहाँ पर जोड़ के भी बता दिया, इन सभी को अगर आप काउंट करते हो तो थर्टी वन हो जाता है। बात क्लियर हो गई? चलो, अघोष क्या है? तीसरा चौथा पांचवा के आगे क्या बचेगा? पहला दूसरा, बस इतना याद रखो। जिन वर्णों के उच्चारण में स्वरतंत्र की बात करता हूँ, स्वरतंत्र में कंपन नहीं है तो अघोष है। आ माने नहीं, घोष माने जिसका घोष ही ना हो, घोष का उद्भवन ना हो। हमने कहा कि कंपन नहीं है तो अघोष है। हमने कहा कि अगर कंपन है दोस्तों तो ऐसे हैं जिसमें यंत्र तंत्री में कंपन होता है, वो सघोष या घोष कहलाते हैं। ये तृतीय चतुर्थ पंचम है तो ये कौन से हो जाएँगे? ये पहला वर्ण, पहला वर्ण और दूसरा वर्ण, हर वर्ग का पहला वर्ण और दूसरा वर्ण साथ में ऊष्म व्यंजन वर्ण भी आपके अघोष कहलाते हैं। इसको ऐसे देख लो या ऐसे देख लो। पाँच क्वेश्चन कर लेते हैं। हर वर्ग की बात करें तो आप पहले की बात करोगे, दूसरे की बात करोगे, पहले की बात करोगे, दूसरे की बात करोगे, ऐसे ही यहाँ पर, ऐसे ही यहाँ पर, ऐसे ही यहाँ पर, है ना। ये क्या है? ये आपके अघोष हैं। और लास्ट के तीन तो आप जान ही गए हो, सघोष हैं। इसके साथ ही साथ ऊष्म व्यंजन, क्योंकि हाथों में ले ही चुका था और यहाँ पर सासा सासा कितने होते हैं जरा, दो दो चार दो छह दो आठ दो दस।
ग्यारह, बारह, तेरह तेरह माने जाते हैं, कहीं कहीं पर चौदह भी मान लिए जाते हैं। तो आपको समझ में आ गया कि पहला, दूसरा और ऊष्म वर्ण ये महाप्राण है या आपके अघोष है? सर, दूसरा, चौथा महाप्राण और यहाँ पर पहला आपका दूसरा अघोष है, सब वही, इधर का उधर करते रहो। आ जाओ क्वेश्चन पर आ जाते हैं। चलो बताओ। बहुत बढ़िया, क्या बात है, ठीक है, बोलो। हाँ भाई, खुश रहो, बहुत बढ़िया। मतलब अपने जीवन में खुश रहो, खुशहाली तो होनी चाहिए यार। बात बाकी तो चल रहा है जो चल रहा है, चिंता मत करो, ठीक है। हाँ, ये पूरा अगर देख लेते हो तो कोई इशू नहीं आएगा जिंदगी में, कोई भी चीजें आपको दोबारा किताब खोल के नहीं पढ़नी पड़ेंगी। आ जाओ, बढ़िया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में क्या है? हाँ, निम्नलिखित में अघोष वर्ण की बात करें, बहुत आपको प्रैक्टिस कराई साढ़े आठ बजे, इसमें देख लेते हैं अघोष वर्ण कौन सा है। जैसे अगर मैं बात कर लेता हूं, एक वर्ग ले लेता हूं, का खा गा घा, बस अघोष अगर पूछा जाए तो बस इतना याद रखना कि शुरू के दो अक्षर अघोष होते हैं, शुरू के दो वर्ण अघोष हैं और लास्ट के तीन वर्ण क्या है, ये आपके सघोष हैं। शुरू के आपके दो अघोष हैं, ठीक है। तो आपका देखिए आ रहा है इसमें कहीं, हाँ सर आ रहा है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगर आप इसमें देखोगे तो आपका नहीं होगा, है ना। अगर आप इसमें देखोगे तो आपका नहीं होगा। अगर आप देखिए चा छा हो जाता है, जा आ जाएगा तो ये तीन के बाद आएगा, नहीं होगा। इसी तरीके से गा आ जाएगा सर, नहीं होगा, केवल ऑप्शन नंबर बी ही हो जाएगा। नेक्स्ट, अघोष व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित है? अघोष किससे संबंधित है? अघोष का मतलब होता है पहला और दूसरा, पहला दूसरा यह है आपका अघोष, नोट कर लेना। दूसरा और चौथा क्या हो सकता है? ये आपका है महाप्राण। मेरी बात को समझने की कोशिश करिए। तीसरा चौथा पांचवा आपका क्या हो सकता है? ये आपका हो सकता है सघोष। सघोष और घोष एक ही है। पहला तीसरा पांचवा क्या हो सकता है? ये आपका अल्प प्राण, ठीक है। अघोष व्यंजन है तो पहला दूसरा, यानी ऑप्शन नंबर ए, पहला दूसरा ही तो होगा। बोलो क्लियर है? बहुत अच्छे। इसी पे हम एक और क्वेश्चन करेंगे।
सघोष व्यंजन किस वर्ग में आता है? सघोष किसमें आता है? सघोष को घोष कहते हैं, तीसरा, चौथा, पांचवा। सघोष व्यंजन किस वर्ग में आएगा? तीसरा, चौथा, पांचवा, यानी ऑप्शन डी हो जाएगा। बोलो क्लियर है ना? बिल्कुल क्लियर, क्लियर एंड कट बात करो। अगला, निम्नलिखित में कौन सा वर्ण घोष नहीं है प्यारे? कौन सा वर्ण घोष नहीं है? अब मेरी बात को ध्यान से, ये क्वेश्चन इतना आसान नहीं है, घोष नहीं है पूछा है। अब आपको पता है कि घोष ही क्या है? घोष ही सघोष है, और सघोष की संख्या 31 होती है, है ना? और सघोष में क्या होते हैं? सघोष में सभी स्वर होते हैं, जितने भी स्वर हैं ग्यारह स्वर इसमें हैं। और ये भी आपको पता है स्वर है, ये भी स्वर है, तो ये तो आपका घोष है। अब आप वर्ग में आ जाओ, चा और छा, है ना, ये भी आपका क्या है? ये आपको देखिए, अगर चा और छा जानते हो कि पहले और दूसरे पे है तो ये आपके अघोष हो गए, ये अघोष हो गए। और जैसे ही ये अघोष हुआ वैसे ही इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, क्योंकि यही पूछा था घोष नहीं है। चूँकि छा हमारा अघोष है, इसको चेक कर लो, ये है टा ठा डा। हमें पता है तीसरा वर्ण जो है हमारा घोष होता है, ये भी हमारा घोष है, ये भी घोष है, ये भी घोष है, यही नहीं घोष है, यही तो पूछा था। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा वर्ण घोष वर्ण है? कहता खा चा मा और छा। हमने कहा सर ठीक है, इसको भी नोट कर लो, का खा गा घा ञ। हर शुरू के दो अक्षर आपके अघोष, राइट राइट। मैंने कहा ठीक, हर तो हमने कहा खा आ रहा नहीं होगा, ये तो अघोष है। इसी तरीके से चा छा जा झा वा, हर शुरू के दो अक्षर आपके अघोष। हमने कहा चा और छा नहीं होगा, ये अघोष, यहाँ पर भी अघोष। बचता तो एक ही है, चेक करोगे क्या? नहीं करना है, आंसर सी हो जाएगा। बोले सर कैसे? आ जाओ, शुरू के दो अक्षर हमारे क्या? अघोष, पाफा बा भा और मा, और लास्ट के तीन क्या होते हैं? पहले तीसरा पांचवा, वो लास्ट के तीन क्या है? तीन चार पांच, ये क्या है? ये घोष है। पाँचवें नंबर पर मां है तो घोष हो जाएगा। क्यों तीन चार पाँच? क्योंकि ऑलरेडी बताया तीन चार पाँच घोष या सघोष। कितना आसान था भाई। सारी चीजों को पढ़ने के लिए साथ ही साथ प्ले स्टोर से ऐप होना चाहिए GURUJI WORLD EXAM STUDY का आपके अंदर मोबाइल में, और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, ठीक है ना। यहाँ पर बहुत चीजें आपको मिल रही हैं फ्री पीडीएफ वाले फोल्डर में जाके। बहुत से बच्चे वेट भी कर रहे हैं कि सर कुछ आ रहा है क्या? सर बिल्कुल आ रहा है, चिंतित मत होइएगा, बस सब्र करिए, आप सारी चीजों के साथ बने रहिएगा। बोलो समस्या है कोई? जय हिंद, वंदे मातरम। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लव you. और 2.0 पर अभी 10 बजे हम वीडियो जीएस की ले रहे हैं।